श्री हरिवंश प्रणाम। आइए एक बार हरिनाम का उच्चारण कर लें, फिर उसके बाद आज के भाव में प्रवेश करते हैं। गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा, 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 गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा। श्री राधा वल्लभो जयति, श्री हित हरिवंश चंद्रो जयति। सा त्वस्मिन् परम प्रेम रूपा अमृत स्वरूपा च। प्रथम संकेत, प्रथम इंगित श्री narad ji करते हैं अपनी वाणी से भक्ति के स्वरूप स्वभाव का वर्णन करने के लिए narad ji इस ग्रंथ की रचना कर रहे हैं। अस्मदादि जीवों पर अनुग्रह करके आपके मेरे कल्याण का पथ प्रशस्त हो सके, मार्ग सुगम हो सके, सीधा स्पष्ट हो सके, इसके लिए देवर्षि narad ji ने ये ये कृपा पूर्ण, ये अनुग्रह पूर्ण ग्रंथ रत्न प्रकट करके आपको और मुझे प्रदान किया है। ये ये प्रसाद है, ये प्रसाद है। तो प्रथम इंगित श्री narad ji भक्ति के स्वरूप का विवेचन करते हुए करते हैं, सा त्वस्मिन परम प्रेम रूपा, ईश्वर के प्रति जो उत्कट अनुराग है, जो प्रबल प्रेम है, जो सांद्र सघन स्नेह है, वो भक्ति है। तो वो भक्ति परम प्रेम रूपा है। और फिर इसी के साथ कहते हैं अमृत स्वरूपा च, और अमृत स्वरूपा भी है। कल विस्तार से इस सूत्र पर आपने और मैंने चर्चा की। अमृत अर्थात जो धारण किए जाने पर, ग्रहण किए जाने पर मृत्यु का भय सदा के लिए समाप्त कर दे। और मैंने एक विनम्र निवेदन किया था कि मृत्यु का भय नहीं है, भय ही मृत्यु है। जीव जब तक भयभीत है, तभी तक वो तभी तक वो मृत्यु की पीड़ा का, वो क्षय के दुख का अनुभव करता है। जिस घड़ी भगवत कृपा से जीव को अपने स्वरूप का बोध होता है, भान होता है, जब भगवान कृपा करके विवेक प्रदान करते हैं, विवेक के बल से, विवेक के आश्रय और आधार से जब सत्य वस्तु का चिंतन होता है, सम्यक प्रकार से साधन का अनुष्ठान होता है और साधन के अनुष्ठान के प्रसाद स्वरूप जब भगवत कृपा से जीव को बोध होता है, वस्तुतः ज्ञान होता है, वास्तविक ज्ञान होता है, बस उसी क्षण उसी क्षण बंधन कटते हैं और भय सदा सदा के लिए समाप्त हो जाता है। और हमारे श्री हित ध्रुवदास जी कहते हैं, मन पंछी तब लग उड़े विषय वासना वाही, प्रेम बाज की झपट में जब लग आयो नाही। कि तभी तक भय है, तभी तक विषय और वासना जन्य बंधन है, तभी तक पीड़ा है, जब तक प्रेम का स्पर्श नहीं होता। जैसे ही सदगुरु की कृपा से जीव पान करता है इस अमृत बिंदु का, जिसे narad ji भक्ति कह रहे हैं, जिसे narad ji ने अमृत स्वरूपा कहा है, जैसे ही इस सदगुरु की कृपा से, देखो जब समुद्र मंथन हुआ और अमृत का कुंभ प्रकट हुआ तो बड़ा झगड़ा हुआ देवताओं में और असुरों में कि अमृत का पान कौन करेगा। तो अमृत का प्राकट्य हो जाने के पश्चात भी उस अमृत को पिलाया किसने? स्वयं भगवान ने मोहिनी रूप धारण करके देवताओं को उस अमृत का पान कराया। प्रथम दिन की चर्चा में मैंने निवेदन किया था कि ईश्वर को प्राप्त करने के लिए जिस वस्तु की, जिस भावना की, जिस शक्ति की, जिस योग्यता की आवश्यकता है, वो सबका सब आपके मेरे भीतर है। कण मात्र भी किसी विषय की, किसी वस्तु की आपको मुझे बाहर से आवश्यकता नहीं है। आपको और मुझे विधि जाननी है। आपके मेरे पास में सूत्र नहीं है, आपके मेरे पास में गुरुजनों का सिद्धांत नहीं है। यहीं पर आकर गुरु की आवश्यकता पड़ती है। अमृत तो, भक्ति रूपी अमृत तो इस संसार में प्रकट है, और जैसे भगवान सर्वत्र समान रूप से व्याप्त हैं, ऐसे भक्ति भी सर्वत्र समान रूप से व्याप्त है। लेकिन उस प्रकट वस्तु का सदुपयोग करने की विधि, उसका सूत्र सिद्धांत प्राप्त करने के लिए सदगुरु की शरणागति की आवश्यकता है। तो जब सदगुरु अपने हाथ से, सदगुरु अपने हाथ से प्रेम के प्याले में भरकर इस इस शाश्वत, इस सनातन भक्ति भावना का एक बिंदु पिलाता है, बस उसके उस उस बिंदु का पान करते ही सदा सदा के लिए जीव इस भय रूपी मृत्यु से और मृत्यु के भय से मुक्त हो जाता है। जैसे ही अपने स्वरूप का बोध होता है, सोई जाने जिन देहु जनाई, जानत तुम्हि तुम्हि होई जाई। जैसे ही अपने स्वरूप का बोध होता है, जैसे प्रभु के साथ अपने अपने संबंध की स्मृति होती है गुरु की कृपा से, जैसे ही संबंधानुगा भक्ति में, सम, रागानुगा भक्ति की भावना में आपकी मेरी चेतना गुरु कृपा से प्रतिष्ठित होती, जैसे ही खबर पड़ती है आपको मुझे, जैसे ही सुध आती है आपको मुझे अपने संबंध की, जो आपका मेरा सदा सदा का संबंध है प्रभु से। कभी कभी गुनगुनाता भी हूं मैं, जन्म जन्म की लगी लगन है, जन्म जन्म की लगी लगन है, साक्षी तारों भरा गगन है। एक एक शाश्वत संबंध है आपका मेरा। प्रभु भी चाहे तो इसे अस्वीकार नहीं कर सकते। जैसे ही आपको मुझे गुरु की कृपा से, साधु संग से, जैसे उस उस स्मृति का आपको मुझे लाभ होता है, जैसे वो संबंध की स्मृति होती है। शंकराचार्य को अपने स्वरूप की ही स्मृति तो हुई, और उन्होंने कहा मनोबुद्धिरहंकार चित्तानि नाहं न च श्रोत्र जिह्वे न च घ्राण नेत्रे। शंकराचार्य को अपने स्वरूप का स्मरण ही तो हुआ, और उन्होंने कहा कौन हूं मैं? चिदानंद रूप शिवोहम शिवोहम। गोस्वामी जी को भक्ति की कृपा से, भक्ति की कृपा से जब लाभ हुआ, जब लाभ हुआ इस इस स्मृति का, जब अपने स्वरूप में अपने स्वरूप में स्थिति हुई, तो गोस्वामी जी की लेखनी लिख देती है, मैं सेवक सचराचर रूप राशि भगवंत, अस अभिमान जाई जन भोरे, मैं सेवक रघुपति पति मोरे। आपके मेरे कष्ट का, आपके मेरे क्लेश का कारण ही तो बस एक है कि प्रभु से आपका मेरा जो संबंध है, है, कल भी था, आज भी है और सदा रहेगा, उस शाश्वत, उस सनातन संबंध की आपको मुझे विस्मृति हो गई है, भूल गए हैं आप और मैं। संबंध बनाना नहीं है, संबंध तो है। हमारे परम श्रद्धेय स्वामी श्री रामसुख दास जी महाराज सदा कहते थे, भगवत प्राप्ति नहीं करना है, भगवान तो नित्य प्राप्त हैं, केवल प्रभु से आपका मेरा जो संबंध है उस संबंध की स्मृति करनी है। इसीलिए वो बार बार रटाते थे, मैं हूं श्री भगवान का मेरे श्री भगवान। ए, एक संत कहा करते थे, राम जपते हो अच्छा है, मेरे राम जपो, कृष्ण कृष्ण करते हो बड़ा सुंदर है, पर मेरे कृष्ण कहो, मेरे कृष्ण। और आपको एक और बात मैं यहाँ पर निवेदन कर दूं, ये जो आपका मेरा जन्म जन्म का भटकना है, पर जैसे ही प्रभु से अपनापन, जैसे ही प्रभु से संबंध पुनः प्रतिस्थापित होता है, बस उसी क्षण ये सारी भटकन, ये सारा बिखराव समाप्त हो जाता है। जैसे ही जीव जैसे ही जीव सदगुरु की कृपा से चखता है अमृत स्वरूपिणी इस भक्ति की एक बूंद, दूर होता है, दूर होता है भय, दूर होती है चिंता, दूर होता है द्वंद्व। सब दुख दूर हुए जब तेरा नाम लिया, कौन मिटाए उसे जिसको राखे पिया। सब दुख दूर हुए जब तेरा नाम लिया। और कबीर साहब एक बड़ी प्यारी बात कहते हैं, बहुबंधन सो बांधिया एक बिचारा जीव, कै छूटे बल आपने कैर छुड़ावे पीव। कबीर साहब कहते हैं बहुत बंधनों से बंधा है, काम का, क्रोध का, लोभ का, मोह का, अहंकार का, मद मात्सर्य का, भांति भांति के बंधनों से कहाँ कहाँ बंधे हैं आप और मैं। कभी एकांत में बैठकर अगर आत्मचिंतन कोई करे तो वो वो जान सकता है कि कहाँ कहाँ फंसी है वृत्ति, किस किस बंधन से मैं बंधा हूं। ये यही भगवान की माया है। बंधन दिखाई तो नहीं पड़ता पर है, जो है सो दीसत नहीं और जो दीसत सो नाही। आप और मैं जिस बंधन से बंधे हैं वो बंधन दिखाई ही तो नहीं पड़ता, वो बंधन <coughs> अनुभव में ही तो नहीं आता। यही यही तो यही तो भगवान की माया का प्राबल्य है। तो कबीर साहब कहते हैं बहु बंधन सो बांधिया, एक नहीं अनेक बंधनों से बंधा है जीव, एक बेचारा जीव, एक जीव है और कितने बंधन हैं। छूटे कैसे? कै छूटे बल आपने, कैर छुड़ावे पीव। या तो कोई अपने बल से छूट जाए और या फिर कौन मिटाए उसे जिसको राखे पिया, या फिर प्रीतम कृपा करके उस बंधन से मुक्त करते हैं। जय राखे रघुवीर ते उबरे ते ही काल महा। सूरदास जी बड़ी प्यारी बात कहते हैं, जाको मनमोहन अंग करे ताको केस खसे नहीं सिर पे, जो जग बैर परे। या तो या तो प्रभु स्वीकार कर ले या फिर जीव अपने बल से मुक्त हो जाए। और मुझे अपने बल से मुक्त होने वाला कोई दिखाई देता नहीं। हमारे श्री हितरिवंश चंद्र महाप्रभु कहते, पारासर सुर इंद्र कलप कामिनी मन फंद्या, परे देह दुख द्वंद कौन क्रम काल निकंद्या। अरे भगवान की माया जिसे भगवान ने स्वयं अपना स्वीकार किया है, मम माया दुरत्यया दैवी येषा गुणमयी मम माया दुरत्यया। भगवान ने माया को दुरत्यया बाद में कहा, पहले घोषणा कर दी कि भाई ये मेरी माया है। और जैसे ही भगवान उसे मेरा कहते हैं, जैसे ही भगवान उसे मेरा कहते हैं, आप और मैं अनुमान लगा सकते हैं माया की शक्ति क्या होगी। तो श्री महाप्रभु जी कहते हैं कि पारासर सुर इंद्र कलप कामिनी मन फंद्या, अरे परे देह दुख द्वंद कौन क्रम काल निकंद्या। महाप्रभु दृष्टिपात करते हुए कहते हैं, विहंगम दृष्टि डालते हैं कि भाई मुझे तो कोई नजर नहीं आता, मुझे तो कोई दृष्टि में नहीं आता जो अपने बल से, जो अपनी शक्ति से माया के इस बंधन से मुक्त हो गया हो। इसीलिए महाप्रभु समझाते हैं आपको और मुझे बड़ी कृपा करके, बड़ी करुणा करके, बड़े सुंदर सरस शब्दों में महाप्रभु कहते हैं, यही डर ही डरप हरिवंश हित, जिन अब भ्रम ही गुण सलील पर, जिहि नाम निमंगल लोक तिहूँ, सुहरिपद भजना विलंब कर, हरिपद भजना विलंब कर। महाप्रभु कहते हैं अरे अरे मूढ़ मन, डर, इस माया से डर। और इस कभी कभी मन, आप देखो, कभी विचार करो, कभी मन बहुत सात्विक हो जाता है, कभी कभी बहुत संसार पाने की इच्छा होती है, कभी अकारण मन में क्रोध होता है, ईर्ष्या होती है। क्या है ये? यही त्रिगुण का, यही त्रिगुण का प्रभाव है आपके और मेरे जीवन पर। गुण गुण में बरतता है। त्रिगुण जनित ये ये देह, त्रिगुण जनित ये देह। और जैसे ही आप और मैं स्वयं में स्वयं में देहात्म बुद्धि करते हैं, जैसे ही आप और मैं स्वयं को देह मानने लगते हैं, वैसे ही आपको और मुझे भी लगता है कि यही यही त्रिगुण ही आपका और मेरा स्वरूप है। और बस ये उलझन बढ़ती चली जाती है और जीव इस बंधन में पड़ता चला जाता है। इसलिए महाप्रभु कहते हैं ये डर ही डरब हरिवंश हित, जिन अब भ्रम ही गुण सलिल पर। अब अब और इस इस त्रिगुण पर भ्रमण मत कर, इस त्रिगुण रूपी जल पर भ्रमण मत कर। जिहि नाम निमंगल लोक तिहु, सुहरिपद भजना विलंब कर, हरिपद भजना विलंब कर। ए, एक एक बड़ी मधुर सी पंक्ति मुझे स्मरण आ रही है, किसी ने आ, किसी ने गाया है।
अमृत है हरि नाम हमारा, अमृत है हरि नाम हमारा, छोड़ विषय रस पीना क्या, हरि नाम नहीं तो जीना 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 क्या। और जैसे narad ji ने अमृत स्वरूपा कहा, उस अमृत का प्रकट कुंभ क्या है? हरि का नाम। नाम में ही, नाम में ही समस्त माधुर्य और ऐश्वर्य निहित है। कलयुग में तो भाई, कलयुग मह कीर्तन प्रधाना, गुरुमुख जपिए लाए ध्याना। श्रीमद् भागवत कहती कलौ केशव कीर्तनात्। बहुत कुछ ना समझ में आए ना आपको, आपको, आपको मन हो, आपकी इच्छा हो कि अब, अब भक्ति करें, अब भक्ति की भावना जीवन में धारण करें, और बहुत कुछ ना समझ में आए तो सीधे सीधे हरि का नाम रटिए, सीधे सीधे हरि भजिए। बस ये, ये सब रोगों की एक औषधि। मेरे सारे आ दुखां दा दारू, एक पुड़ी राम नाम दी। ये सब रोगों की एक औषधि है, एक औषधि। तो ऐसी अमृत स्वरूपा ये भक्ति है। और जैसा कबीर साहब ने कहा कि जीव या तो अपने बल से मुक्त हो जाए या फिर साहेब कृपा करे। और मुझे ऐसे लगता है भैया बड़ा अल्प सा जीवन है, अपने बल का भरोसा न करना, अपना भरोसा न करना। भरोसा करने योग्य, विश्वास करने योग्य तो केवल मात्र एक श्री ठाकुर जी के चरणारविंद हैं, प्रभु के चरण कमल हैं। उन्हीं चरण कमलों की शरण में ही आकर जीव का जन्म जन्मांतर का ताप निवृत्त होता है। यही आपकी मेरी आत्मा का परम विश्राम है, परम गंतव्य है। तो बिना किसी विचार के, बिना किसी भ्रम भूल के, बिना किसी दुविधा के, बिना, बिना किसी, बिना किसी अन्यथा चिंतन के, बस यही एक उद्देश्य हो कि किसी प्रकार, किसी प्रकार इस जन्म, इस जीवन में श्री ठाकुर जी के श्री चरणारविंद के आप और मैं शरणापन्न हो जाएं। तो अब narad ji चौथे श्लोक की चर्चा करते हैं और चतुर्थ श्लोक में श्री narad ji ने कहा है, यल्लब्धवा पुमान सिद्धो भवति, अमृतो भवति, तृप्तो भवति। आरंभ किया narad ji ने, अथातो भक्तिम व्याख्यास्यामः, और फिर कहा सा तस्मिन् परम प्रेम रूपा। तृतीय श्लोक में कहा अमृत स्वरूपा चा, और चतुर्थ सूत्र में, चतुर्थ सूत्र में narad ji कहते यल्लब्धवा पुमान सिद्धो भवति, अमृतो भवति, तृप्तो भवति। इस अमृत स्वरूपिणी, इस परम प्रेम रूपा भक्ति को जो प्राप्त कर लेता है, उसे क्या प्रसाद प्राप्त होता है? यह लब्धवा, जिसका लाभ हो जाने पर, जिसे प्राप्त कर लेने पर पुमान सिद्धो भवति। सबसे पहले narad ji कह रहे सिद्ध हो जाता है जीव, फिर कह रहे सिद्धो भवति अमृतो भवति। कल भी मैंने कहा था इस अमृत को पी लेने वाला स्वयं अमृत स्वरूप हो जाता है। जानत तुम्हीं तुम्हीं हो जाए, सत्य को जान लेने वाला सत्य स्वरूप हो जाता है, अमृत स्वरूप हो जाता है। और फिर बड़ा सुंदर शब्द narad ji ने कहा तृप्तो भवति, संतुष्ट हो जाता है। तो सबसे पहले narad ji ने कहा सिद्धो भवति। अब यहाँ बड़े ध्यान से सुनने और समझने की आवश्यकता है कि जब बात भक्ति की होती हो तो सिद्धि का अर्थ क्या है। जैसा कि दूसरे श्लोक की चर्चा में मैंने आपसे निवेदन किया था कि भगवान अर्थात कौन? भगवान की जब बात हो, जब भगवान शब्द का चिंतन हो, जब भगवान शब्द का श्रवण हो, तो आपकी मेरी चेतना उसी दिशा में प्रवाहित हो जहां होनी चाहिए। कहीं भ्रम भूल ना रहे, किसी को भी भगवान समझने की गलती ना कर लें, किसी को भी भगवान समझने की भूल ना कर बैठे। मैंने कई बार निवेदन किया, शरणागति तभी सफल और सार्थक है जब शरण्य समर्थ हो। अगर शरण्य समर्थ ना हो, उस उसमें आपकी रक्षा करने का सामर्थ्य ना हो, तो शरणागति निष्फल हो जाती है। भक्तमाल में ऐसे अनेकों प्रसंग हैं। पीपा जी की कथा भक्तमाल में श्री श्रीमद गोस्वामी श्री नाभा जी महाराज वर्णन करते हैं कि वो देवी की उपासना करते थे, परम उपासक थे और उपासना सिद्ध हो गई थी। वो जब चाहते थे तब तब वार्तालाप करते थे भगवती से। बड़ा भयानक स्वप्न एक दिन हुआ, बड़े भयभीत अगले दिन जगे, और भक्त का भयभीत होना ये ये किसी भी प्रकार से ठीक मालूम नहीं पड़ता। भक्त है तो भयभीत नहीं होगा, भयभीत है तो अर्थात कहीं ना कहीं त्रुटि है, कहीं ना कहीं चूक हो रही है। भक्त को भय नहीं होता। एक एक बात गांठ बांध लीजिए, यदि आप भयभीत होते हैं तो अर्थात अभी भक्ति की भावना सुदृढ़ नहीं हुई। भक्त को भय नहीं है, भक्त को भय नहीं है। कहा करे रसखान को कोई दुष्ट लबार, पत राखन वारो आप हो जब माखन चाखन हार। तो बड़ा भयंकर स्वप्न हुआ और भयभीत हो गए। ऐसे ऐसे भय से पहले कभी सामना नहीं हुआ था, ऐसा भय पहले कभी अनुभव नहीं किया था। तो राजपुरोहित जी के पास गए। राजपुरोहित जी ने कहा कि भाई आपके भयभीत होने का कारण मुझे समझ में नहीं आता। स्वप्न का ऐसा प्रभाव कि आप अब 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 तक थर थर कांप रहे हैं, आपके शरीर से पसीना चू रहा है। तो भगवती के सन्मुख उपस्थित हुए राजा श्री पीपा जी, अपना कष्ट निवेदन किया और भगवती ने कहा कि आपको जो कल स्वप्न दिखाई पड़ा वो तो और उस स्वप्न से जो आपको भय हुआ वो भय किसी और कारण से नहीं, वो तो यम का भय है, वो तो मृत्यु का भय है, वो तो काल का भय है। मैं आपको मैं आपको आ, संसार की सुख सुविधा, साधन सामग्री, संपत्ति, समृद्धि, सिद्धि प्रदान कर सकती हूं, लेकिन काल के भय से मुक्त कराने की सामर्थ्य मेरी नहीं है। इसके लिए तो आपको किसी समर्थ सदगुरु की शरणागति प्राप्त करके प्रभु के, श्री हरि के श्री चरणारविंद का भजन करना होगा। तो अगर शरण्य समर्थ ना हो तो वो आपको और मुझे काल के भय से मुक्त नहीं कर सकता। और मैं यहाँ एक बात आपको फिर निवेदन कर दूं कि जितने भी देवी या अन्य देव हैं, सब में एक ही सत्ता, एक ही शक्ति कार्य करती है और ये ये भी प्रभु की ही बनाई हुई व्यवस्था है, ये एक ईश्वरीय व्यवस्था है। वो सब आपको अपनी शक्ति और सामर्थ्य के अनुसार कुछ ना कुछ प्रदान अवश्य कर सकते हैं, इसमें कोई संदेह संशय नहीं है। लेकिन काल के काल के चक्र से, त्रिताप से सदा सदा के लिए अगर कोई मुक्त करा सकता है, कुछ मुक्त करा सकता है, तो वो केवल श्री हरि की भक्ति है, केवल श्री हरि की भक्ति है, केवल श्री हरि की भक्ति है। तो जब भक्ति की चर्चा हो रही है तो आपको मुझे समझ लेना चाहिए कि narad ji जब कहते हैं यल्लब्धवा पुमान सिद्धो भवति, कैसा सिद्ध हो जाता है वो, कैसा सिद्ध? अणिमा, लघिमा, क्या इस प्रकार की अष्ट सिद्धियां, नवनिधियां उसे प्राप्त हो जाती हैं? नहीं नहीं, narad ji ऐसी किसी सिद्धि की बात नहीं करते। इस विषय में तो मुझे एक संत का वाक्य स्मरण आता है और बड़ी प्यारी बात है, बड़ी सटीक बात है। दो शब्दों में संत ने मानो सब कुछ कह दिया। आ, हमारे बड़े बाबा कहा करते थे, बोले भैया जिसे प्रभु से प्रेम हो जाए वो तो साधक है, जिसे प्रभु से प्रेम हो जाए, अनुराग हो जाए, वो तो साधक है। तो अब किसी ने पूछा, महाराज अगर ये साधक है तो फिर सिद्ध कौन है? तो बाबा हंसकर कहा करते थे, प्रभु को जिससे प्रेम हो जाए वो सिद्ध है। जैसे प्रभु प्रेम करने लगे, जिसके बिना प्रभु का मन ना लगे। जैसे जैसे पंडरीनाथ का दर्शन करने पहुंचे नामदेव जी, बड़ी आ, बड़ी सुंदर ध्वनि हो रही थी, भक्त लोग उद्दाम नृत्य कर रहे थे, स्वर गुंजायमान हो रहा था, विठ्ठल विठ्ठल विठ्ठला माझ्या पांडुरंग विठ्ठला, विठ्ठल विठ्ठल विठ्ठला पांडुरंग विठ्ठला। और नामदेव जी कहीं एक कोने में खड़े, सन्मुख नहीं जा रहे प्रभु के, और कह रहे पंढरीनाथ के नेत्र चंचल हो गए। भगवान यहां वहां देखने लगे कि अरे मेरा नामा आया है, क्यों दिखाई नहीं पड़ता मुझे। माता रुक्मिणी ने पूछा, अधीर क्यों हो रहे हैं प्रभु? अरे आया है मंदिर में, आपके सन्मुख आ जाएगा। और प्रभु मुस्कुरा कर कहते हैं, अरे तुम नहीं जानती मेरे भक्तों का स्वभाव, वो तो संकोच में मंदिर के किसी कोने में खड़ा होगा, पड़ा होगा, ये विचार करते हुए मैली चादर ओढ़ के कैसे द्वार तुम्हारे मैली चादर ओढ़ के कैसे। तो ऐसा भक्त जिसके बिना प्रभु व्याकुल हो जाएं, जिससे मिलने के लिए प्रभु अधीर हो जाएं, ये सिद्ध है। भक्ति का क्षेत्र हो तो फिर कोई और सिद्धि नहीं। भक्ति के क्षेत्र में मैं तो ये कहूंगा कुछ प्राप्त करने को सिद्धि नहीं कहते। अपने आप को जिसने सर्वात्म सर्वतो भावे न्यौछावर कर दिया है ना, वो सिद्ध हो गया है। स्वप्न में भी जिसे स्व सुख की इच्छा नहीं है, स्वप्न में भी जिसे स्व सुख की वासना नहीं है, जिसके भीतर वासना का लेश भी नहीं रह गया है, जो पूर्ण रूप में निष्काम है, जो सहज हो गया है, वो सिद्ध है। तो यल्लब्धवा पमान सिद्धो भवति। जब narad ji सिद्ध कहते हैं, ऐसे हमारे सेवक जी कहते हैं श्री हरिवंश नाम सब सिद्धि, लेकिन यहाँ सिद्धि से अर्थ ये नहीं है आप जब चाहें आकाश में उड़ने लगे, जब चाहें स्वयं को छोटा कर ले, बड़ा कर ले। यहाँ किसी इस प्रकार की लौकिक या पारलौकिक सिद्धि की बात नहीं है। यहाँ तो केवल एक ही सिद्धि है, प्रेम के देश में एक ही सिद्धि है, और वो हम तुम्हारे लिए तुम हमारे लिए। पहले ही कह चुके narad ji, सात त्वस्मिन परम प्रेम रूपा, उस उत्कट अनुराग की बात narad ji पहले ही कर चुके, जहां किसी अन्य भावना की समाई ना हो तो किसी सांसारिक लौकिक वस्तु की तो बात ही कहां से आई। अरे जहां पर मुक्ति का सुख शुद्र हो जाए, तुच्छ हो जाए, वहां किसी अन्य सिद्धि की क्या बात। पर देवर्षि नारद कह रहे हैं यल्लब्धवापमान सिद्धो भवति। फिर जैसे ये क्षेत्र विलक्षण है, जैसे ये ये भावना विलक्षण है, ऐसे ही यहाँ यहाँ की यहाँ की वार्ता भी विलक्षण है, यहाँ की वृत्ति भी विलक्षण है, यहाँ जो वस्तु प्राप्त होती है वो भी साधारण नहीं है, लौकिक नहीं है, अलौकिक है, वो भी विलक्षण है। तो यहाँ की सिद्धि भी विलक्षण है। और भक्ति करते करते जो सिद्धि प्राप्त होती है वो केवल यही है कि जीव निष्काम हो जाए। भजन के मार्ग पर निष्कामता ही सिद्धि है। और और सरल करके मैं कह दूं, निष्कामता अर्थात अंतःकरण का शुद्ध हो जाना, भजन के मार्ग पर शुद्धि ही सिद्धि है। सिद्धि से भगवान मिलते हों ऐसा तो मैंने कहीं नहीं पढ़ा, किसी से नहीं सुना। शुद्धि से प्रभु अवश्य मिलते हैं और इसमें किसी अन्य प्रमाण की आवश्यकता नहीं है, प्रभु अपने मुख से कह रहे हैं, निर्मल मन जन सो मोहे पावा। शुद्धि से भगवान मिलते हैं, सिद्धि से नहीं। और भक्ति के मार्ग पर शुद्धि ही सिद्धि है। अंतःकरण शुद्ध हो जाए, आप निष्काम हो जाएं, यही भजन के मार्ग की सिद्धि है। जब प्रभु कहें, जब प्रभु कहें आ, क्या चाहिए और आपके पास याचना करने के लिए कुछ ना हो, आपका रोम रोम भरा हो प्रेम से, आप आशीष देते हो प्रभु को, रानी तेरो चिर जीवे गोपाल। सूरदास जी सिद्ध हैं। मेरे महाप्रभु कहते हैं चिर जीवो भूतल्य है जोरी। ये भक्ति की सिद्धि है, ये भक्ति की सिद्धि है। जब जब याचना समाप्त हो जाए, जब कामना समाप्त हो जाए, चित्त कामना के कलुष से मुक्त हो जाए, विनिर्मुक्त हो जाए, निर्मलता प्राप्त हो जाए अंतःकरण को, यही भजन मार्ग की सिद्धि है। तो narad ji कह रहे हैं लब्धवा पुमान सिद्धो भवति। सिद्ध अर्थात जो निर्मल हो गया है, जो निष्काम हो गया है, जो शुद्ध हो गया है। फिर narad ji कह रहे हैं अमृतो भवति। अमृत अर्थात कल भी मैंने आपसे निवेदन किया, जिसका जिसका पान करके भय रूपी मृत्यु दूर हो जाए। पर यहां narad ji कहने भक्त स्वयं अमृत स्वरूप हो जाता है। अर्थात भक्तमाल का मंगलाचरण है, भक्ति भक्त भगवंत गुरु चतुर नाम वपु एक, तिनके पद वंदन किए नासे विघ्न अनेक। भक्त भक्ति भगवंत और गुरु, नाम चार हैं पर तत्व एक है। तो जैसे भक्ति अमृत स्वरूपा है, ऐसे भक्त भी अमृत स्वरूप हो जाता है। वो जिस वो जो उसका संग करे, वो जिस पर कृपा करे, जिस पर भक्त की दृष्टि पड़ती है, जिसके लिए भक्त संकल्प करता है, जिसके लिए भक्त के निष्काम चित्त में संकल्प स्फुरित होता है, उस जीव का कल्याण हो जाता है, वो जीव अमृत स्वरूप हो जाता है। तो भक्त सिद्ध हो जाता है अर्थात शुद्ध हो जाता है, अमृत स्वरूप हो जाता है अर्थात जिसे चाहे उसे प्रभु से मिला सकता है, जिसे चाहे उसे भक्ति का प्रसाद दे सकता है, जिसे चाहे उसे उसे भय रूपी मृत्यु से और मृत्यु के भय से सदा सदा के लिए मुक्त कर सकता है, जिसे चाहे उसका कल्याण करा सकता है। और तीसरी बात narad ji कहते हैं, तृप्तो भवति, संतुष्टि। आप विचार करिए, ये जो आपकी मेरी जन्म जन्मांतर की जो ये यात्रा है, और यात्रा क्या, ये तो भटकना है। यात्रा तो तब आरंभ होती है जब गंतव्य निश्चित हो जाए, जब उद्देश्य हो तभी यात्रा है। जब तक उद्देश्य का पता नहीं तब तक यात्रा नहीं, तब तक तो कोरा भटकना है। जब तक यह खबर ना हो जीवन मिला क्यों है, जब तक यह खबर ना हो कि जीवन आत्म कल्याण के लिए मिला है, जब तक यह सुध ना आए कि ये एक एक श्वास अमूल्य है, हरि का भजन करने के लिए मिली है, तब तक यात्रा नहीं कहा जा सकता इस जीवन को। तब तक तो भटकना है, कभी यहां भटकना है, कभी वहां भटकना है। ऐसा कल मैंने कहा था, कभी स्वयं को लोहे के पिंजरे में डाल देना है और कभी स्वयं को सोने के पिंजरे में बंद कर लेना है। पर पिंजरा तो पिंजरा है, वो लोहे का हो कि सोने का, बंधन तो बंधन है, बंधन तो बंधन है। तो यात्रा तब है ये जीवन जब उद्देश्य हो, उद्देश्य सुनिश्चित हो और आपका मेरा मार्ग सीधा हो, स्पष्ट हो और उद्देश्य की ओर ही आप और मैं आगे बढ़ रहे हो, तभी इसे यात्रा कहना उचित है। तो मैं ये नहीं कहूंगा कि जन्म जन्मांतर की यात्रा है। जन्म जन्मांतर का जो ये भटकाव है, जो भटके हैं हम जन्म जन्म से, जो जो बिछड़े हैं हम जन्म जन्म से, उसका कारण क्या है? आप देखो कि आपके और मेरे जीवन में ये जो संबंध बनाने की इच्छा है, क्यों है? क्यों आप और मैं वस्तु से संबंध बनाना चाहते हैं, व्यक्ति से संबंध बनाना चाहते हैं? क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं आप और मैं अपने भीतर अपूर्णता की अनुभूति करते हैं। जो जो जिसे भीतर से संतुष्टि लाभ हो गई है, जिसने अपने जो अपने स्वरूप में स्थित हो गया है, जो अपने निजानंद में मग्न हो गया है, जो जिसे लगता है कि मैं मैं संपूर्ण हूं, उसे किसी की आवश्यकता नहीं है। भक्त के जीवन में, साधु के जीवन में जो एक एक मस्ती होती है वो क्या है? वो यही तो है। कबीर साहब कहते हैं ना, हमारा यार है हम में, हमन को बेकरारी क्या, हमन है इश्क मस्ताना, हमन को होशियारी क्या, हमारा यार है हम में। तो ये ये जो जितना बिखराव और भटकाव है, ये जो बार बार आपके मेरे जीवन में संबंध बनाने की इच्छा होती है और आप और मैं बनाते ही हैं। आप देखो जीवन क्या है, जीवन केवल संबंधों का ही एक जाल तो है। वस्तुओं से संबंध है आपका मेरा, व्यक्तियों से संबंध है आपका मेरा, संबंध ही तो है केवल। जीवन में और है क्या? केवल संबंध है। क्यों है आवश्यकता इन संबंधों की? क्योंकि आप और मैं कहीं ना कहीं अपने आप को अपूर्ण अनुभव करते हैं और अनुभव नहीं करते क्योंकि ये अपूर्णता है, इसीलिए उसकी अनुभूति होती है, इसीलिए विवश होते हैं आप। कितनी बार आप और मैं तिरस्कृत होते हैं संसार से, अपमानित होते हैं संसार से, पीड़ित होते हैं संसार से। बहुत बार अनुभव हो जाता है कि ये संबंध असार हैं। बहुत बार अनुभूति कराते हैं प्रभु कि इनमें से इनमें से कोई भी कोई भी है नहीं अपना, कोई भी है नहीं इस योग्य जिसके लिए जिसके लिए जीवन दे दिया जाए। पर विवश हैं आप और मैं। वो भीतर की जो अपूर्णता है ना, वो जो भीतर का अधूरापन है, वो जो एक खालीपन है, वो आपको मुझे बार बार विवश करता है। किसी की ओर जो आकर्षण होता है वो क्यों होता है? कभी आपने विचार किया है किसी की ओर आपका जो आकर्षण है वो क्यों है? आप भी मनुष्य हैं, वो भी मनुष्य है। ये आकर्षण क्यों? क्योंकि आप अपने भीतर अपूर्ण अनुभव करते हैं। वो अधूरापन जो है वो आपको बाध्य करता है, विवश करता है, विवश करता है आपको संबंध बनाने में। और संबंध बनाते ही, संबंध बनाते फिर वो फिर वो दुष्चक्र आरंभ हो जाता है, फिर वो लेना और देना, और बस वो लेते और देते एक नहीं अनेक जन्म बीत जाते हैं। तो narad ji कहते हैं कि भक्ति क्या प्रसाद देती? या लब्धवा पुमान तृप्तो भवति, भीतर से पूर्णता की प्राप्ति कराती है भक्ति। तृप्तो भवति, तृप्त कोई कब होता है? पेट भर जाए। आप भोजन करने बैठे हैं, खाते खाते पेट भर गया, आपने कहा कि बस अब और नहीं, अब और नहीं। कितना भी स्वादिष्ट भोजन क्यों ना हो, पर आपका पेट भर जाए, खूब छक्कर भोजन कर लें आप, उसके बाद उसी स्वादिष्ट भोजन को देखने की भी इच्छा नहीं होगी यदि आपका पेट भर गया है, यदि तृप्त हो गए आप खाकर तो। बिल्कुल ठीक ऐसे ही जिस घड़ी भक्ति रूपी तृप्ति का लाभ होता है, आपकी आत्मा को जो चाहिए उसे वो मिला, वो कहेगी बस अब और नहीं, अब और नहीं, अब कोई आवश्यकता नहीं है, अब किसी की आवश्यकता नहीं है, अब कभी आवश्यकता नहीं है। और संसार में जब तृप्ति लाभ होती है वो क्षणिक होती है। आप थोड़ी देर के लिए पेट भरा है, फिर भूख लगेगी, फिर उसी भोजन की ओर बन जाएगा। विषय को भोग कर दो क्षणों के लिए उससे उपरति होगी, कुछ काल के बाद उसी विषय की ओर फिर आकर्षण होगा, फिर आप और मैं उसी विषय को भोगेंगे। पर भक्ति के क्षेत्र में ऐसा नहीं है। यहां जब तृप्ति लाभ होती है तो वो सदा सर्वदा के लिए होती है, वो सदा सदा के लिए होती है। भगवान ने कहा मैं जो भी देता हूं भाई उसका क्षय नहीं होता, वो नष्ट नहीं होता, वो विनष्ट नहीं होता, वो सदा रहता है, सर्वदा रहता है, जो का त्यों रहता है, सनातन रहता है, सनातन रहता है, अखंड रहता है, जो भगवान से मिलता है। तेरी बख्शना मेटे कोई सतगुरु का दिलासा। तो भक्ति तृप्ति लाभ कराती है किस प्रकार? वो जीव को पूर्णता का अनुभव कराती है। पूर्णता का अनुभव कैसे होता है? जब जीव, जब आत्मा और परमात्मा का संबंध हो जाता है। जैसे ही देखिए, मैं कई बार कहता हूं deep down we just want to be loved. आत्मा को केवल एक प्रेम की आवश्यकता है, प्रेम की। संसार में भी आपने और मैंने जब जब आशा लगाई है, प्रेम की ही आशा लगाई है। प्रेम की आशा में ही आप और मैं इस, इस जाल में फंसे हैं। आपने और मैंने स्वयं को सदा प्रेम की आशा में ही तो कष्ट दिया है। प्रेम की आशा ही आपको मुझे बार बार निराशा की ओर लेकर गई, क्योंकि वो हमने आशा संसार से लगाई। तो भक्ति, narad ji पहले ही कह चुके, परम प्रेम रूपा, ईश्वर के प्रति परम प्रेम रूपा। और जैसे ही प्रभु से प्रेम का संबंध जुड़ता है, पूर्णता आती है जीवन में। मैं अ, सूत्र को समेटते हुए वाणी को विराम की ओर लेकर जा रहा हूं। जैसे ही प्रभु से प्रेम होता है, पूर्णता आती है जीवन में। पूर्णता के आते ही तृप्ति लाभ होता है, संतुष्टि का लाभ होता है। बस अब और कोई नहीं, अब और कोई नहीं। म्हारा रे गिरिधर गोपाल दूसरा न कुया, म्हारा रे गिरिधर गोपाल दूसरा न कुया। तो भाई खालीपन तो भीतर है, आप और मैं बाहर भरने का प्रयास करते हैं। आपने घर भर लिया, अलमारी भर ली, तिजोरी भर ली, आप और मैं बाहर भरने में लगे हैं, खालीपन भीतर है। जब तक वो भीतर का खालीपन नहीं दूर होगा, तब तक आप और मैं इसी प्रकार की अनर्गल चेष्टाएं करते रहेंगे, भरते रहेंगे अपना घर और संसार।
विषम संबंधों से, और स्वयं को कष्ट देते रहेंगे, स्वयं को पीड़ा देते रहेंगे। खालीपन बाहर नहीं है, अभाव बाहर नहीं है, अभाव भीतर है, और उस भीतर के अभाव की पूर्ति, उस प्रेम की पूर्ति कराती है भक्ति। तो ये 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 भक्ति का अमृत बिंदु पान करते ही पूर्णता की अनुभूति होती है, पूर्णता ही तृप्ति का लाभ कराती है। और narad ji कहते हैं यह लब्धवा, जिसे जिसका लाभ हो जाने पर, जिसे प्राप्त कर लेने पर पमान सिद्धो भवति, जीव सिद्ध हो जाता है अर्थात शुद्ध हो जाता है, अमृतो भवति अर्थात स्वयं अमृत स्वरूप हो जाता है, स्वयं सत्य स्वरूप हो जाता है, स्वयं स्वयं मृत्यु के भय से सदा सदा के लिए मुक्त होकर मुक्त होकर अपने उस सत्य निज सहज स्वरूप में स्थित हो जाता है। और फिर कहते तृप्तो भवति। और एक बात आपको बता दूं कि सच्चा सुख जो है ना, इस संसार में कोई सच्चा सुख है तो वो तृप्त हो जाने में ही है। और तृप्ति तृप्ति बाहर तीन लोक की वस्तुएं आप एकत्रित कर लें, तृप्ति का लाभ हो नहीं सकता, क्योंकि अभाव, खालीपन बाहर है ही नहीं, खालीपन तो भीतर है। भीतर का खालीपन भरता है भगवान की इस अमृत स्वरूपिणी भक्ति से। यही संकेत श्री narad ji ने किया है, यह लब्धवा पमान सिद्धो भवति, अमृतो भवति, तृप्तो भवति, जाहि लहे कछु लैन की चाह नहीं में होय, जयति जगत पावन करन प्रेम बरन यह दो, प्रेम बरन यह दो। तो चिंतन करिएगा, मनन करिएगा। श्री हरिवंश प्रणाम।